यह भारत के नुबुत चिंतन का भारत के नुबुत सुष्टार का एक कॉंग्रेस पांती कड़ा कहार करने जा रहे हैं इसी कॉंग्रेस के सक्षे बड़ी लेता आतंत वाज्यों के मारे जाने पर आंसु रहा दिये हैं एसी ही कर्पुकों के कारण कॉंग्रेस देश का भरोशा को चुकी है अब कॉंग्रेस का कहना है कि वो इनहरिटेंस टैक्स लगाए दिए माता पिता से मिल्ले वाली विराशत पर भी आ महा माया माई के अमार बहनी भाई जद्दा आउ जम्मो संगवारी मनला दोर जय जोहार भाजका ने जम्मुदे प्रदान मंत्री पत्का उमिद्वार बनाया था अम्भी का पूर में ही आपने लाल कीला बनाया था और यो कांग्रेस का एको सुष्टी में है आए दिर मोधी पर हमला करने के लिए जगा दूनते रहते हैं उस पूरी टोली ने उस समय मुझे पर हमला बोल दिया था यह लाल किला कैसे बनाये जा सकता है अभी तो पुदान मंत्री का सुनमा बाकी है और यह लाल किले का जर्श्य बना करके महां से सभा कर रहे हैं कैसा का यह ले तुफान लटा दिया था लेकिन आपकी सो थे वहीं मोदि लाल के लिए रखोटा और रास्ते बना संदेश है और आठ अंभी कापुर यह खेत्रा फिर बही आसिरवाद दे रहा है इरेकमार और इरेकमार और इरेकमार और इरेकमार काथ्यों कुछ महिने पहले मैंने आप से 36 गड़ से कॉंग्रेस का प्रस्ताचारिक पंजय हटाने के लिए आशिरवाद मांगा था आपने मेरी भात का मान रखा और इस प्रस्ताचारिक पंजय को साफ कर दिया और आज देखिए आप सबके आजिरवाद से सर्गुजा की संतान आज 36 गड़ का मुक्ष मंठी के रूप में कॉंग्रेस का इतिहास सत्ता के लालच में देश को तबाह करने का रहा है कि देश में आतम को अध फैला है किसके कारूद फैला है इसके कारूद फैला है किसके कारण फ्याला देश में नक्सलवाद बड़ा इसके कारण बड़ा इसके कारण बड़ा साथ्यों कॉंग्रेस का कुशा चानो लापरवाई यही कारण है देश में बड़ा आज भाज़ का सरकार आतनवाद और नक्सलवाद के भिरुद कडी कारवाई कर रही है लेकिन कॉंग्रेस क्या कर रही है कॉंग्रेस हिंसा फड़ाने वालों का समर्थन कर रही है इतना ही नहीं है जो लोग निर्दोस्तों को मारते है लोगों के जीना हराम कर देते है पुलिस कर रहा करते हैं अगर वो मारे जाए तो इस कॉंग्रेस वालों को शहीद कहते हैं जो आप ऐसे लोगों को शहीद कहते होना है तो इस देश के शहीदों कर वीरों का अपमान करते हैं किसी कॉंग्रेस के सक्थे बढ़ी लेता आतंक वाजियों के मारे जाने पर आंसु वहादी है ऐसी ही करतुकों के काना है कॉंग्रेस देश का भरोसा को चुकी भाई और रहनो आज जब मैं सर्गुजा आया हूँ तो कॉंग्रेस की मुस्लिम लीगी सोच को देश के सामने रखना चाहता हूँ और फिर उनका मैनिफेस्ट लाया उसी दिन मैंने कह दिया था आज मैंने कह रहा हूँ उसी दिन कहा था कि कॉंग्रेस का मैनिफेस्टों पर मुस्लिम लीग की छाप है साथियों जब संभीजान बन रहा था काफी चर्चा विचाना के बाद देखेश सभी भुद्धिमान लोगों के चिंतन मनन के बाद बाबा सावां बेड करके में त्रुक में ये तैप किया गया था कि भारत में धर्म के आधार पर आरक्षन नहीं होगा आरक्षन होगा तो मेरे दलीज भाईदनों के ही होगा मेरे आधिवाजी भाईदनों के ही होगा लेकिन धर्म के नाम पर आरक्षन नहीं होगा लेकिन बोट बैंक की भूठी कॉंग्रिस ने कभी इन महा पुरुषों की मातों की परवा नहीं की संभिधान की पवित्रता की परवा नहीं की कॉंग्रिस ने बर्षों पहले आंगर पुदेश में धर्म के आधार पर आरक्षन देने का प्रयास की आधा फिर कॉंग्रिस ने इसको पूरे देश में लागू करने की योजना बनाई इन लोगों ने धर्म के आधार पर पंदरा प्रती शब आरक्षन की बात कहीं और ये भी कहा कि SC, ST, OBC का जो कोटा है उसी में से कम करके उसी में से चुना करके ये धर्म के आधार पर उस लोगों को आरक्षन दिया जाए 2009 के अपने गोशना पत्र में कॉंग्रेस ने यही इरादा भी जताया 2014 के कॉंग्रेस के गोशना पत्र में भी इन्होंने साफ साफ कहा था कि वो इस मामले को कभी भी छोडेंगे नहीं मतला धर्म के आधार पर आरक्षन देंगे अगर दलीतों का आधिवाथों का आरक्षन कट करना पड़े जो करेंगे कई साल पहले कॉंग्रेस ने करणा प्रका में धर्म के आधार पर आरक्षन लागू भी कर दिया था जब वहाँ बीजेपी सरकार आई तो हमने संविदान के विरुद्ध बामा साब आमवेड़कर की भामणा के विरुद्ध कॉंग्रेस के जो निरने किया था उसको खाड़ करके भैंक दिया और दलीतों को आधिवातों को पीछनों को उनका अधिकार वाप्रफ दिया लेकिन करना तकी कॉंग्रेस सरकार उसे और एक हाँ किया मुस्लिम सनुदाय में जितनी भी जातिया है सबको उन्होंने ओबीसी कोटा में डाल दिया ओबीसी बना दिया यानि जो हमारे देश के ओबीसी समातुलाव मिलता था उसका बड़ा हिस्सा कट गया और वो भी महाँ चला गया यानि कॉंग्रेस ने सामाजी नाय का अप्वान किया सामाजी नाय की हट्टा की कॉंग्रेस के भारत के सेक्यूरेजन की हट्टा की करना चका अपना यही कोडल ये कॉंग्रेस पूरे प्रेश्ट में लागो करना चाहते है कॉंग्रेस संभीदान बदल कर एची एची कोविजी का हग अपने वोट बेंक को देना चाहती है भाई और मेहनों के तिर्फ आपके आरक्षर को ही नुकना नहीं चाहते कि उनकी तो मौत बहुट कारणा चाहते है और इसले मेरे आदिवासी भाई भानों को कहना चाहता हूं मेरे गली भाई भहनों को कहना चाता हूँ मैं OBC के भाई भहनों को कहना चाता हूँ ये कॉंगरेस के इदार दे लेक नहीं है सम्विधान के अनुरूप नहीं है सामाज दिनाय के अनुरूप नहीं है भारत की बिन सामधाइक तक अनुरूप नहीं है आपक्ति दरता पाटी कराचती कि आप भारती दरता पाटी परी भारिस्त कडिये कि कंगरेज की एक नर्ष रहων aray किसी रातीय दाक्त हम Krieg दीजी ताकि मैं आपकी रक्षा करूँ है। कहना है कि ये देव के हर गर हर अलवारी हर परिमार की संफ़तिता एक्सरे कुरेंगे हमारी माताओं और अलों के पास जो थोड़ा बहुत त्रीजन होता है गहने जेवर होते हैं कि पॉंग्रे उनकी भी जाज कराएगी यहां सर्वु जांगे तो हमारी आदिवाते पहने चंद्रा पहनती हैं हंसूली पहनती हैं हमारी बैरने मंगल शूत्र पहनती हैं कौँगे यह सब आपसे चीनका वो कहते हैं हम इत्मली डिस्ट्रूट कर देंगे आपको मालूम है न वो किसो देंगे मालूम है न किसको देंगे आपसे लूट करके किसको देंगे मालूम है न मुझे कहने की जरूरत है क्या क्या ये पाप करने नहीं के आप और कहते हैं कॉंग्रे सत्ता में आने के बाद ही वो एक के बाद ऐसे क्रांती काली कदम खैड़ी अरे ये सपने मत्रे को देश की जनता आप कैसा मोकर नहीं देखे काजियों कॉंग्रेस पार्टी के खतरना गिरादे एक के बाद एक खुल कर सामया शाधीर परिवार के साधादे के जराकार इस शाधीर परिवार के जरादे के पिताजी के जराकार उन्होंने कुछ समय पहले किया कहा था और ये परिवार उन्हें की बाद मानता है उन्होंने कहा था कि हमारा देश का जो मिर्दास है मद्रमबर की ये लोग है जो मेहनत करके कमाते है उन्होंने गाव उपर जादा एक्स देना चाहिए अब यह लोग उससे भी एक कदमारी चलेगे हैं अब कॉंग्रेस का कहना है कि वो इन्हरिटेंस टैक्स लगाएगे माता पिता से मिल्ले वाली विराशत पर भी टैक्स लगाएगे आप जो अपनी मेहनत से संत्ति जुदाते हैं वो आपके बच्चों को नहीं मिलेगी बल्कि कॉंग्रेस सरकार का पंजाब उसे भी आपसे च्छिल लेगा यानि कॉंग्रेस का मंत्र है कॉंग्रेस की यूट जिन्दगी के साथ भी और जिन्दगी के बाद भी जब तक आप जीवित हैंगे कॉंग्रेस आपको जादा टैक्से हमारे लिए और जब आप धिनित नहीं रहेंगे तो आप पर इन्हरिटन टैक का बोगा देगी जिन लोगों ने पूरी कॉंग्रेस पार्टी कि पैत्रूप संपति मानकर अपने बच्चों को देगी बोलो नहीं चाहते एक सामान्य भार्टिय अपने बच्चों को अपनी संपत्त देगी हमारा देश संस्कात से संस्कुर्थी से उपभोगतावादी देश नहीं है हम संचे करने में विश्वास करते हैं सम्वजन करने में विश्वास करते हैं सम्रक्षित करने में विश्वास करते हैं आज अगर हमारी प्रक्टू की बच्ची है पर्यावरा बचा है तो हमारे इन संस्कारों के कारण बचा है हमारे हाँ घर में पूरे मामा भूंगे दादा दादी होगे उनके पाद एक छोटा सा भी घहना होगा ना अच्छी का चीज होगी तो समाल करके रखी भूद भी पहनेगी ने तो वो चोटी है मेरी पोती की जब साधी होगी तो मैं इसको दूगी मेरी नाती की जब साधी होगी तो मैं इसको दूगी यानत तीन तीन पीड़ी का खोच करके वो खोग अपना हग भी नहीं भोगती वो बच्चा के रखती हैं ताकि अपने नाते नाती को भी दे सके यह मेरे देश का सभाब है मेरे दे देश के लोग कर्ज करके जिसर की जिने के सोजि in लोग नहीं हैं महनत कर के जरुट के रसाब कर्ज कते हैं और बच्चाने के स्वखाव लोगत खोआयास यह वार्त मोजा शिनerson सुखाआइं का ये कांग्रेस पांट्अ को रवेंत को अजिरा इसका तारत है एक तो ये सोच उनकी बहुत पुरानी है आप पुरानी चीज़ों ठोजोगे ने और ये जो लोग है चक माले जो है न भोधी की माल की खाम घंड़े में लगे रहते हैं जड़ा कॉंगेर्ज की हर चीज देखिए आपको हर चीज में ये बुवाए गूँ भोधी के माल की खा कि अर्वन लख्षाल शहरी मावारियों ने कामेरेज पर कभ्या कर लिया है तो उनको लगा कि कुन अमेरिता को भुश करने के लिए भी कहना चाहिए कि मोधी ने इतना बड़ा आरुप लगाया तो बैलेंस करने के लिए वो उधर की तरम बूर देका रगाटक कर रहें ले आपके संताओं का हग आज ही लुक लेना चाहते हैं यह आपके मन्नूर है यह आपको मन्नूर है जड़ा पूरी तागें उनके काम के सुनाएगे यह मन्नूर है यह से चलने देगा आपको लुक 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 साथ यो जितने साथ देश पर कॉंगरेश की सरकार नहीं आपका हफ्ता पैसा बूता जाता है लेकिन भाजपास सरकार आने के बाद आपके हफ्ता पैसा आप लोगों पर खर्च हो रहा है इस पैसे से 37 गण के तरी 13 परिवारों को पक्के घर मिलाएं है इसी पैसे यह लाखों परिवारों को मुप्त राशन मिलाएं इसी पैसे पात लाखों के सकता हुट तिनाज मिलाएं बोटी ने ये भी तारफ की दी है कि चार जून के बाद 36 गड़ के हर परिवार में जो बुजुर्ग माता पुता है जिनकी आयूद 70 साल हो गई है आप उनको मैं कहना चाहता हूँ आज अगर आप बिमार होते हैं तो आपके बेटे को खरच करना होता है आपकी बेटे को खरच करना होता है अगर 70 साल की मन हो गई है और आप बेटे पर बोज नहीं मनना चाहते हैं तो ये मोदी आपका प्रेका है आपका इलाज मोदी करेगा आपके इलाज का ठक मोदी करेगा शर्दुल्या के ही करीग एक लाज किसानों के प्रेंग भाते में पिसान निती के सबाद दो सु तरोड लुपे जलाओ और ये आगी प्रूपे ने साथियां सर्दुल्या में करीग चार सो पसान पैसी है यहां पहाडी पोड़वा पुरिवाद है पन्लो, माधी, मजवाद ज़ती अनेक अथी अथी पिछी दिन जातियां राती है 36 गड़ों दूसरे रातों रेफी राती है हमने पहली बार ऐसी सभी दन जातियों के लिए 24,000 करों रुपे की पी-एम जन्मन योजना भी बनाई है इस योजना के तहर पक्के घर, बिजली, पानी, सिछा, स्वार, कौसर्वितार ऐसी सुविदाएं पिछनी जन जात्मियों के लाम तक पहुते गी पात्मों, दस वर्षों में भाती-भाती की चुनोत्यों के बावजोत यहां रे, सड़क, अस्पतार, मोबाइल चार ऐसे अनेक काम हुए है कहां एर्पोर्ट की पर्षो प्रानिमान फूरी की गई है आपने देखा है, अंबीता पुर्षे दिली के ट्रेन चली तो इतने सुविदा हुई है साथ और दस साल में गरीब कल्याण, आज युगासी कल्याण के लिए हमने इतना कुछ किया लेकिन ये तो सिर्फ ट्रेलर है ट्रेलर आने वाले पात साल में बहुत कुछ करना है सर्भुजा को स्वाधिना यानि स्वाधि की बेती है यहाँ प्राफुर्णी संद्रिय भी है, कला सांपूती भी है, बड़े मंदिर भी है हमें इच्वेत्र को बहुत आगे लेकर जाना है आज इसलिए आपको हर मूद पर कमल खिलाना है साथियों, चोबिस के इस तुनाम में आपको इस सेवर मरे विरह मोदी को आपका आशिरवाद चाहिए मैं आपको आशिरवाद माद चाहिए आपको केबल एक सामसद ये रही चुना बल्कि देश का उपर भुष्य तुना है अपने आने वाई पीडियों का भुष्य तुना है इसलिए राष्ट निर्मान का इर्मोका बिल्कुल नगमाएं गर्मी हो शारी प्याका अवसर हो खेट में कोई ताम निकला हो रिष्टेजार के हाँ जाने नी ज़रो कर देए हो इन सब के माउदू पे मतदान के देन कुछ समाएं ये आपके जेवर मोदी के लिए निका लिए भारत के लोगतंत्र के लिए निका लिए भारत के उद्वल मरुष्य के लिए निका लिए आपके बच्टों की गारंटी के लिए निका लिए और मतदान अवश्य करे अपने गुद में सारे रिकॉर्ट तोड़ने वाला मतदान हो इसके लिए मैं आपके प्राथ्रा करता हूँ और मेरा आगर है पहले मतदान फीर जल्पान हर गुद में मतदान का उत्सव होना चाहिए लोगतुर का उत्सव होना चाहिए जादे बाजे के साथ लोगतुरी जिंदा बाद करते कर देरे मतदान करना चाहिए मैं आपको बादा करता हूँ घाहनो मेरे लिए आपका एक एक वोत इसरफ वोत नहीं है मेरे लिए इश्वत रुपी जनता जनाधन का आठिवाद यह आठिवाद परमात्मा से कम नहीं है यह आठिवाद इश्वत से कम नहीं है इसलिए भार्तिये जनता पार्टि को दिया आपका एक एक गोड कमल के फुल को दिया हुआ आपका एक एक गोड विक्सित भाड़ बढ़ाएगा और ये मोदी की कारंटी है कमल के मिचान पड़ा बटन जमाएगे कमल के फूल पड़ा बोट देगे वो सीधा बोट मोदी के ठाते में जाएगा वो बोट सीधा मोदी को हेलेगा भायों करनों साथ मैं को साथ मैं को किंता मणी महराजी को भारी मतों से जिताना है मिराई को अगर है आप गर जाईएगा और कहिएगा मोदी जी ने जोहार कहा है कहेंगे मेरे साथ मोली भारत माता की भारत माता की भारत माता की बहुत बहुत धन्यवाद पर्धान मंत्री और सोची रह गाज आ बाता की माता पहिन मनबाख अर छतिस गयर पर जब कांग्रेज के सरकार रहीष कांग्रेस के सरकार में 5 साल को देखें कांग्रेस के सरकार लाहन लेकिन एत तीन महिने में जब हमएवार्ती जन्दाप्त पाटी का सरकार आई तो मोधीजी के गарांटी हम दो जो वादा गरर रहा हैं चुनाउं में वो सब लाहन पूरा करें, करें कि नहीं करें। जो भी से आहिवाला मोदेजी तक भूंचाहूं और जो भी पिकास के काम हो। चाहे वो रेल्वे के विस्तार के काम हो। या हवाई आत्रा अभी तो जर्मा जो हवाई बट्टी है, वोकार लाइसेंस में मिलगी सेफ।